हेलो फ्रेंड्स, रानी कीचेन में आपका स्वागत है, आज मैं आपके लिए हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप रागी के नाम से जानते होंगे, इसे बिहार और जारखन में लोग मढवा कहते हैं, इसे मैं गेहूं का आटा और चावल के आटा के साथ या एक हेल्दी स्नेक्स है, रागी यानि मढवा में कैल्सियम, आईरन और अमिनो एसिद भरपूर मात्रा में होता है, या बच्चों और बुड़ों के लिए बहुत ही फायदेमंद है, चलिए मैं बनाती हूँ, देखे, अब मैं रागी चिला का गोलतियार करती हूँ, एक जो गेहूं काटा आप खाते हो, वह है, इसमें मैंने थोड़ा 1 तीए स्पून जीरा पॉडर, 1 तीए स्पून नमक, और इसमें मैंने दो चम्मच लगबर दही दिया है, सभी चीजों को मिला दीजे, पानी है, जो धीरे धीरे आप इसको दीजे, मुझे इसका पेष्ट को बहुत पतला नहीं करना है, गाढ़ा ही रहेगा, देखिए, और पान लग रहा है, बस इसी तरीके से मिला लेजे, थोड़ा और पानी था, ओभी मैं दे दी हूँ, दो कटोरी पानी पड़ गया है, अब मैं, अगर मुझे और पतला करना होगा, तो फिर मैं बाद में देखूंगी, जब बनाने लगूंगी, अभी मुझे इसे रेष्ट करने के लिए, आप आप आवर छोड़ देना है, हाफ आवर हो गया है, अब मैं इसमें प्याज जो मैंने चॉप्ट करके काटा था, रखा था इसे, वो डाल दे रही हो, इसमें मैंने दो हरी मिर्च भी डाल दी हूँ, बस इसमें एड करना है कैपसिकुम, इसे भी मैंने चॉप्ट किया अब दनिया पत्ती है, इसे मिलाना है, यह देखना है कि आपकी कंसिकेंस कैसी है, यह बिल्कुल अभी परफेक्ट है, यह देखे, इसे जब भी आप बनाए, इसमें बीत में चलाते रहना है, अब यह सब चिन मिल गया है, अब मैं गैस को आउन करते हूँ, गैस का फ्लेम अब मैं इसमें अभी तेल देती हूँ, इसे धीरे धीरे, नहीं इसे मुझे बहुत पतला करना है, और मुझे मोटा रखना है, अब गैस का फ्लेम मैं मेडियम टू लो रखती हूँ, अभी हाई पुरा नहीं करना है, बस इसे अब दो मिनट के लिए, इसी तरीके से आप इसे बटर के साथ भी आया सुक देसी घी के साथ भी बना सकते हूँ, आपकी जैसे इच्छा हो ऐसा बनाना, यह देखी मेरा एक साथ पग गया है, अब मैं बनाद दे रही हूँ, बस यह भी दो मिनट तक के लिए रहेगा, और उसके बाद यह रिली हो जाएगा, अब और में इसे निकाल रही हूँ, इसमें अभी तेल भी नी डाल रही हूँ और इसे मैं ऐसे चला लेना है, यह ना मोटा है ना पतला है और मैं इसके उपर से अपतिल दे दो, यह लेके शाइट से भी दे देना है। बस इसी तरीके से आप सारे चीले को बनाते चलिए यह देखें मेरा एकटम परफेक्ट त्यार हो गया है चीला आप मैं इसे निकाल रहे रही हुआ निकाल और मैं इसे निकाल रहे रहे हुआ है।